प्रिय विद्यार्थी साथियों, यह वीडियो बी ए, बी कॉम, बी एस सी, बी एच एस सी, बी बी ए, बी सी ए फर्स्ट ईयर के विद्यार्थियों के लिए FOUNDATION COURSE के अंतर्गत योग एवं ध्यान के प्रश्न पत्र की तैयारी के लिए बनाया गया सातवां वीडियो है। इस वीडियो में अत्यंत महत्वपूर्ण पंद्रह ऑब्जेक्टिव प्रश्न वनलाइनर के रूप में दिए जा रहे हैं। आप इन्हें तैयार कर लीजिए। योग एवं ध्यान के इसके पूर्व के छह वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। यदि वे वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो पहले आप उन्हें देख लीजिए। आपके करियर के सच्चे साथी करियर एडवाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए। प्रश्न एक, प्रणव मंत्र किसको कहा जाता है? उत्तर, ओम या ओंकार को। प्रश्न दो, तस्य वाचकः प्रणवः किन्ने कहा है? उत्तर, पतंजलि जी ने। प्रश्न तीन, तस्य वाचकः प्रणवः का क्या अर्थ है? उत्तर, उस ईश्वर का वाचक प्रणव यानी ओम है। प्रश्न चार, तस्य वाचकः प्रणवः में तस्य का प्रयोग किनके लिए हुआ है? उत्तर, ईश्वर या परमेश्वर के लिए। प्रश्न पाँच, किस मंत्र को या किसको ईश्वर के समतुल्य माना गया है? उत्तर, प्रणव मंत्र यानी ओम को। प्रश्न छह, ओम कितने अक्षरों से मिलकर बना है? उत्तर, तीन अक्षरों से। प्रश्न सात, ओम किन तीन अक्षरों से मिलकर बना है? उत्तर, अ, उ और म। प्रश्न आठ, किसका क्षरण या विनाश नहीं होता है? उत्तर, ओम का। प्रश्न नौ, ओम में शामिल अ अक्षर का अर्थ क्या होता है? उत्तर, आविर्भाव अथवा उत्पन्न होना। प्रश्न दस, ओम में शामिल उ अक्षर का अर्थ क्या होता है? उत्तर, उठना, उड़ना या विकास करना।
प्रश्न ग्यारह, ओम में शामिल म अक्षर का अर्थ क्या होता है? उत्तर, मौन हो जाना अर्थात ब्रह्मलीन हो जाना। प्रश्न बारह, कौन सा मंत्र पूरे ब्रह्मांड या सृष्टि की उत्पत्ति का सूचक है? उत्तर, प्रणव मंत्र या ओम। प्रश्न तेरह, किस मंत्र के बारे में कहा जाता है कि उसका जाप पवित्र या अपवित्र स्थितियों में किया जाता है तो लक्ष्य की प्राप्ति होती है? उत्तर, ओम या प्रणव मंत्र। प्रश्न चौदह, किसको ब्रह्मांड के अंदर नियमित ध्वनि कहा जाता है? उत्तर, ओम को। प्रश्न पंद्रह, पौराणिक मान्यता के अनुसार ओम शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई? उत्तर, भगवान शिव के मुंह से। योग एवं ध्यान के अगले वीडियो की प्रतीक्षा कीजिए। वीडियो को अपने साथियों के साथ साझा कर दीजिए। ऐसे ही उपयोगी वीडियोस के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकॉन भी पुश कर दीजिए। हमारी मेहनत बनेगी आपकी सफलता का आधार। Best of luck.